हम आ रहे हैं आपके शहर में, आपके बीच, आपकी आवाज़ बनने, क्योंकि रुहेलखंड समाचार लाया है आपकी आवाज़ बनने के लिए एक ऐसा कार्यक्रम कि आपका शहर, आपका वार्ड किसके तरह है, क्या सफाई व्यवस्था है, क्या पक्की नालियां हैं, क्या पक्की सड़कें हैं, क्या किया है आपके मेंबर ने काम, क्या नगर पालिका अध्यक्ष ने। हम दिखाएंगे अपने कैमरे में कैद हर वो तस्वीर जो आप तक पहुंचेगी। जी हाँ, इसीलिए रुहेलखंड समाचार लाया है कार्यक्रम आपका शहर आपका वार्ड। इस बार किसके सिर सजेगा ताज। आज हम बात कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के उस प्रत्याशी की जिन्होंने नगर पालिका चेयरमैनी का चुनाव लड़ा, जिन्होंने रामपुर विधानसभा का चुनाव लड़ा और अभी जो उपचुनाव हुए हैं उसमें उन्होंने पूरी दावेदारी की थी कि उनको टिकट मिले।
मजबूत दावेदारी
लेकिन किन परिस्थितियों से उनके साथ क्या हुआ उसी सब चर्चा को लेकर के सवाल होंगे उनसे। Bharat Bhushan गुप्ता जी हैं जिनको आज रुहेलखंड समाचार ने अपने कार्यक्रम के तहत जोड़ा है, आपका शहर आपका वार्ड और किसके सिर सजेगा ताज। भारत जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी।
भारत जी, पहला सवाल मैं पूछ रहा था कि आप इतने भारतीय जनता पार्टी के पुराने कार्यकर्ता हैं, भाजपा में सेवा कर रहे हैं,
जी, जी।
तो आखिरकार आप संगठन जो है वो आपको अभी तक काबिल क्यों नहीं मान रहा है?
नहीं नहीं, भारतीय जनता पार्टी ने पूरा सम्मान दिया है। मैंने, ये अलग बात है, मैंने लोकसभा का भी टिकट मांगा था। विधानसभा मैं 2019 का उपचुनाव लड़ चुका हूँ, जो करीबी ए, बहुत दिल को धड़कने रोकने वाला चुनाव था। और मैंने भारतीय जनता पार्टी नगर विधानसभा में दिन रात काम करके यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी को यहाँ खड़ा करने में पूरा योगदान और सहयोग किया है। और भारतीय जनता पार्टी ने मुझे भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश कोषाध्यक्ष के पद पर पिछले वाले उसमें मुझे मौका दिया। मैंने संगठन में भी काम किया, अभी भी मंडल में प्रभारी हूँ। और मुझे लगता था कि इस बार मुझे टिकट मिलने वाला, लेकिन पार्टी का निर्णय सर्वोपरि होता है। पार्टी माँ है, पार्टी की सेवा कर रहे हैं, हम सब बच्चे हैं, पार्टी सभी का ध्यान रखती है। जिसे टिकट दिया उसे लड़ाया और भारतीय जनता पार्टी की जीत हुई।
नहीं तो जीतते हुए उस दौरान आप, आप एकदम असंतुष्ट भी हो गए थे। आप हमारे चैनल पर रुहेलखंड पर समाचार पर भी लाइव पे आपसे बात हुई थी कि भारत जी आपकी नाराज़गी क्या है?
मेरी कोई नाराज़गी नहीं है, मैं कभी असंतुष्ट नहीं था। मैं ऑलवेज टू ऑलवेज संतुष्ट था, संतुष्ट हूँ, संतुष्ट ही रहूँगा। ऐसा ऐसा लगता होगा लोगों को, क्योंकि लोगों का चश्मा होता है ना जो देखने का, वो अलग होता है। लोगों को लगती थी, उम्मीदें थी लोगों की कि मैं भारतीय जनता पार्टी से प्रबल दावेदार था, मैं चुनाव लड़ने वाला हूँ, चुनाव में टिकट दूसरे हमारे भाई को, प्रत्याशी को मिला, आकाश सक्सेना जी को, तो लोगों को लगा होगा कि
नहीं, आप अभी आप कह रहे हैं कि आप प्रबल दावेदार थे, उसके बाद आपका टिकट कट गया, क्यों?
तो भाई साहब देखिए, तमाम प्रबल दावेदार होते हैं, टिकट तो एक ही को मिलना है ना। हम, ये लोकतांत्रिक व्यवस्था है भारतीय जनता पार्टी में, चाहे जितने लोग टिकट मांगे, लेकिन जब जिसे टिकट मिल जाएगा तो अच्छा कार्यकर्ता उसी के साथ खड़ा हो जाता है पार्टी का आदेश मानते हुए।
अच्छा, भारत जी कितने टिकट मांगेंगे? लोकसभा आप मांग रहे, विधानसभा आप मांग रहे, और अब चेयरमैन ही आ गए, आप वो भी दावेदारी करने जा रहे हैं, जानकारी है।
ये ये हमारी ड्यूटी है, ये हमारा नैतिक एक अधिकार है, ये हमारा नैतिक अधिकार है कि हम मांगें, उसका मूल्यांकन करना पार्टी का काम है। मैं डिज़र्व करता हूँ, नहीं डिज़र्व करता हूँ। मैंने सही बात है, लोकसभा का भी टिकट मांगा था, लेकिन भाई घनश्याम सिंह लोधी को भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया तो हमने डट के पूरी क्षमता, पूरे मेहनत के साथ, पूरी निष्ठा, ईमानदारी के साथ उन्हें भी चुनाव लड़ाया। तो कोई मुझे गलत कह नहीं सकता। अब मैं हवाई जहाज मांगूं, मेरी हैसियत साइकिल की है या मेरी हैसियत,
नहीं, बहुत बड़ी बात कह दी आपने साइकिल वाली बात, तो मैं आपसे वो भी चर्चा करूंगा। आपने लोकसभा मांगा नहीं मिला, आपने विधानसभा मांगा नहीं मिला, अब आपने चेयरमैन ही मांग रहे हैं शायद। अगर मान लीजिए एक परसेंट वो भी नहीं मिलती है तो क्या सभासद मांगेंगे?
देखिए पार्टी अगर चपरासी बनाने को कहेगी तो हम चपरासी बनने को तैयार हैं, पार्टी सभासद लड़ने को कहेगी तो हम सभासद लड़ने को कहेंगे तैयार हैं, पार्टी चेयरमैन ही लड़ने को कहेगी तो हम चेयरमैन ही लड़ने को तैयार हैं। कोई कोई दिक्कत नहीं है, जो पार्टी का आदेश होगा।
मतलब पार्टी जो कहेगी। लेकिन आपके मुंह पे साइकिल शब्द आया।
नहीं, साइकिल से मतलब साइकिल किसी की बपौती नहीं है। आप उस बात को मैंने मेरे मे, मेरे मुंह पे हवाई जहाज भी तो आया। मेरा मतलब हैसियत से है कि मैं अगर हवाई जहाज मांगता हूँ और मेरी हैसियत कार की है या साइकिल की है या रिक्शे की है, तो वो पार्टी मुझे अगर उस लायक समझती है, वहाँ मुझे शिफ्ट करेगी तो मैं वहाँ शिफ्ट हो जाऊँगा।
भारत जी, साइकिल वाली बात पे मैं ही पहुंच रहा हूँ कि उप विधानसभा चुनाव में आप पर आरोप लगा कि आप आजम खान के संपर्क में हैं।
हम्म। भाई साहब, आरोप तो लगते रहेंगे और कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, लेकिन हमारी निष्ठा, हमारी मेहनत, हमारी ईमानदारी और हमारा संकल्प, हमारा समर्पण पार्टी के साथ है। अगर आरोप लगते होते तो Bharat Bhushan गुप्ता जब मुझे 2022 के आम चुनाव में टिकट नहीं दिया पार्टी ने, आकाश जी को दिया, अब 2022 में उपचुनाव में भी टिकट नहीं दिया, तो मैं दृढ़ता के साथ पार्टी के साथ खड़ा हूँ। अगर मेरा मन कमज़ोर होता, मैं विचारधारा परिवार से जुड़ा हुआ हूँ, अगर जरा सी भी संशय होती तो मैं कहीं चुनाव लड़ने की दिशा में खड़ा होता।
तो उप विधानसभा चुनाव में आप दो लोग नाराज हुए, एक Bharat Bhushan गुप्ता नाराज हो गए, एक मुस्लिम चेहरा है Dr Tanveer नाराज हो गए।
तो भाई Dr Tanveer की तो Dr Tanveer जाने, मैं तो ना कतई नाराज़ था, ना नाराज़ हूँ, ना नाराज़ हुआ, ना नाराज़ होऊंगा।
ये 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 आरोप आप भी मुझ पर लगा रहे हैं कि मैं
नहीं, मैंने मैं मैं नहीं लगा रहा भारत जी, आपको उस समय आप नाराज़ थे, रुहेलखंड समाचार के स्टूडियो पहुंचे थे और बाकायदा आपने रुहेलखंड समाचार में अपनी पीड़ा भी रखी थी। हाँ। और Dr Tanveer ने तो यहाँ तक हमारा भी अभी इंटरव्यू चलाया है हमने, तो उन्होंने कहा कि पार्टी ने उनको तैयार किया था लड़ने के लिए भाजपा कैंडिडेट के, ये क्या बात है?
यार Dr Tanveer की बात तो वो ही जाने, अब वो पता नहीं, मैंने आज अखबार में भी पढ़ा कि वो जो दूसरे हमारे भाई मुस्लिम समाज के पार्टी में आए उन्हें बरसाती मेंढक कह रहे हैं। तो भाई वो क्यों कह रहे हैं बरसाती मेंढक, तो वो तो वो जाने। और
नहीं, अखबार में देखो ना, आपने हमारे रुहेलखंड समाचार पे हमने दिखाया, वो नहीं आपको दिखा?
हाँ। नहीं, वो भी देखा मैंने, वो देख के हम सब लोग चौंक भी गए कि यार ये Dr Tanveer ने ये स्टेटमेंट क्या कहा है। हमें तो एक एक व्यक्ति की परवाह है, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास करना है, पार्टी उसी एजेंडे पे चल रही है।
नहीं तो वो क्या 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 आपकी पार्टी ये भी करती है जो तनवीर ने कहा? भाई Dr Tanveer ने हमारे कैमरे पे कहा कि माननीय जो उत्तर प्रदेश मंत्री हैं सुरेश खन्ना जी, माननीय मुख्तार अब्बास नकवी हैं, वो भी भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं, उन दोनों ने बाकायदा तैयार किया कि मुसलमान वोट कट जाए।
हाँ। ये देखिए मेरी नज़र में तो ना आ, भाई गलत बयान है। अगर भारतीय जनता पार्टी के अच्छे कार्यकर्ता हैं Dr Tanveer, और मुझे नहीं मालूम कि सुरेश खन्ना जी हमारे चूँकि मोस्ट सीनियर मिनिस्टर हैं और Mukhtar Abbas Naqvi ji most senior minister हैं, भूपेंद्र चौधरी जी वो उनका त्याग पार्टी के साथ रखा है, आज प्रदेश अध्यक्ष के पद पे बैठे हैं, वो कोई ऐसी हल्की बात करेंगे या कोई ऐसी गलत रणनीति या प्लान तैयार करेंगे कि Dr Tanveer को आज़ाद खड़ा करें, या उन्होंने कहा हो कि वो आज़ाद खड़े हो जाइए और अब मुसलमानों के वोट काट लीजिए, आकाश सक्सेना को फ़ायदा, ये सब आरोप लगता है मुझे। Dr Tanveer के मन में क्या है क्या नहीं ये तो वही बताएंगे, लेकिन जो आप के चैनल पे मैंने देखा और जो उन्होंने कहा कि सुरेश खन्ना जी ने मुझसे कहा, माननीय नकवी जी ने मुझसे कहा, मेरी बात हुई प्रदेश अध्यक्ष जी से, तो ये सरासर मुझे तो निराधार लगता है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि हमारे भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेता और वरिष्ठ नेता ये ऐसी हल्की बात करेंगे, तो कोई समझ में नहीं आती। ये बिल्कुल कोई अपनी मंशा साधने के लिए हो सकता है इन्होंने Dr Tanveer साहब ने ऐसी बात कही होगी, और अगर इसमें सच होगा तो हमारे नेताओं ने देखा होगा, उस पर उनकी प्रतिक्रिया आ जाएगी।
नहीं तो ये एक तरफ तो भाजपा कर रही है पसमानदा सम्मेलन, भाजपा जोड़ रही है मुसलमानों को, वहीं एक मुस्लिम चेहरा भाजपा का ये कह रहा है कि भाजपा के वरिष्ठ नेताओं ने उनके थ्रू ये काम करने की कोशिश की थी।
जी। नहीं देखिए, भारतीय जनता पार्टी मुसलमानों के वोट काटने के लिए Dr Tanveer से क्यों कहेगी? भारतीय जनता पार्टी तो मुसलमानों को साधने के लिए सबका साथ सबका विकास सबके विश्वास के पैटर्न पैटर्न पे काम कर रही है, राशन दे रही है, घर दे रही है। मुसलमान भाई हमारे वोट दे रहे हैं, तो हम उन्हें बरसाती मेंढक कहें या ये कहें कि उन्हें वोट, उनके वोट काटने के लिए हम उनके वोटों से चुनाव जीतना चाहते हैं। हम
तो, तो नहीं तो जो वो आरोप लगा रहे हैं हम गलत लगा रहे हैं तनवीर?
नहीं, मेरे हिसाब से तो देखिए Dr Tanveer जानते होंगे या उनका ईश्वर जानता होगा। मुझे तो जो उनकी बात मैंने सुनी, जो उनका उन्होंने कहा है, मुझे वो आरोप लगता है, क्योंकि हमारी भारतीय जनता पार्टी में ऐसा कोई गलत काम अंदर नहीं बनाया जाता।
संस्कारों की पार्टी है।
हाँ, संस्कारों की पार्टी है, आदर्श की पार्टी है।
तो तो जो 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 Ruhelkhand Samachar पर Dr Tanveer ने कहा, तो क्या कार्रवाई करेगी पार्टी अब?
जी। ये देखिए भाई साहब, ये कार्य कर भारतीय जनता पार्टी का मैं भी कार्य करता हूँ, Dr Tanveer भी कार्य करता है। कार्रवाई का मुझसे ना कोई मतलब है और ना मुझसे लेना देना है। वो
नहीं होना चाहिए क्या? क्या पार्टी के जो गाइडलाइन है पार्टी से हटकर बोल रहे हैं ना वो?
नहीं नहीं नहीं, उन्हें सुधार करना चाहिए, कार्रवाई तो नहीं होनी चाहिए। कार्रवाई से क्या मतलब है, हो सकता है वो भूल बस कह गए हों और भूल बस कह गए हों।
मतलब इतनी बड़ी बात कह दें, मान मुख्तार अब्बास नकवी जी का नाम ले दें, सुरेश सुरेश खन्ना जी का नाम ले दें, प्रदेश अध्यक्ष का नाम ले दें, मतलब ये सब भूल बस आप मान रहे हैं। और अभी तो आप कह रहे थे कि भाई संज्ञान में लेना चाहिए पार्टी को।
मैं तो यही कहूँगा कि Dr Tanveer को आपके चैनल पे दोबारा आके अपनी भूल को सुधारना चाहिए। ना हमारे माननीय मुख्तार अब्बास नकवी जी, ना हमारे माननीय सुरेश खन्ना जी, ना हमारे प्रदेश अध्यक्ष, जो बात उन्होंने कही है किसी दशा में किसी भी हालत में कह ही नहीं सकते कि आप आज़ाद खड़े हो जाइए किसी पार्टी के नेता से, पार्टी के कार्यकर्ता से, जो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता है, कि आप आज़ाद खड़े हो जाइए और आप मुसलमानों के वोट काट लीजिए ताकि हम जीत जाएं। ऐसा नहीं हुआ है। भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में, प्रदेश में, सब जगह जहाँ जहाँ खड़ी हो रही है वहाँ लगभग लगभग अपनी जीत दर्ज करा रही है और गलत फंडे नहीं लगाती पार्टी। पार्टी तो आदर्शों के उसूलों के रास्ते पे, उन्हीं पद चिन्हों पे चल रही है और पंडित दीनदयाल उपाध्याय, श्यामा प्रसाद मुखर्जी के बताए रास्तों पे चल के हम सब लोग आखिरी व्यक्ति तक उसका कैसा सम्मान हो, उसका विकास कैसा हो, उस रास्ते पे चल रही है। तो ये गलत फंडे नहीं लगाती है पार्टी। हम
अच्छा अच्छा ये चीज़ चलिए आपकी बात मान ली, पार्टी नहीं, पार्टी संस्कारी पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, इस, इसको हम भी मानते हैं। लेकिन एक चीज़ Dr Tanveer ने ये कही कि जो बाहर के लोग आ रहे हैं तो हम उन पर कैसे भरोसा कर लें,
देखिए, बाहर के लोग जो आ रहे हैं कैसे भरोसा कर लें। भरोसे के लिए Dr Tanveer ने कोई पार्टी थोड़ी ज्वाइन कराई है या Bharat Bhushan गुप्ता ने थोड़ी पार्टी ज्वाइन कराई है। पार्टी के शीर्ष नेताओं ने पार्टी ज्वाइन कराई है और जो भी पार्टी में आता है उस पर भरोसा ही किया जाता है और उसे पार्टी के ज्वाइन करते वक्त ये बात बताई जाती है कि आप पूरी निष्ठा और ईमानदारी के साथ पार्टी में काम करेंगे। किसी दिन कोई व्यक्ति जब आता है तो वो उस दिन नया होता है, तो नए लोगों की कोई परिभाषा नहीं होती। जब मैंने ज्वाइन करी होगी तब मैं भी नया था और मेरे परिवार ने, मैंने, हम सब लोगों ने लंबे टाइम तक काम किया है। मैं कोई साधारण कार्यकर्ता नहीं हूँ, मैं ज़मीन पे काम करता हूँ। एक बार मेरे भाई, दो बार मैं जिला पंचायत का मेंबर रहा हूँ। मैं गांव से प्रधानी और सोसाइटी के Election, छोटे वाले Election, तमाम इलेक्शनों से यहाँ तो पर हाँ यहाँ तक पहुँचे।
यहाँ तक पहुँचे हैं। तो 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 क्या Bharat Bhushan गुप्ता इस बार जो Nagar Palika के चुनाव हो रहे हैं, क्या उसमें अध्यक्ष पद की दावेदारी करेंगे?
देखिए, दावेदारी कुछ नहीं, पार्टी में बात करना होती है और अपनी बात रखना होती है और पार्टी में बात
नहीं, मैं पूछ रहा हूँ भारत जी, घुमाइए मत, मैं पूछ रहा हूँ कि टिकट मांगेंगे भारत जी या नहीं मांगेंगे?
नहीं, टिकट मांगेंगे नहीं मांगेंगे इसका सवाल नहीं है। पार्टी के नेताओं से बात करेंगे, अगर उनकी इच्छा होगी वो मुझे चुनाव लड़ाएंगे तो निश्चित तौर पे मैं चुनाव लड़ूंगा या मेरी पत्नी को लड़ाएंगे,
मुझे जहाँ तक जान, मुझे जहाँ तक जानकारी है कि भाजपा जो है बिना आवेदन करे टिकट नहीं देती।
नहीं तो आवेदन कर देंगे। अब पार्टी जब हमारे नेता हमसे कहते हैं कि हमें आवेदन करना है तो हम आवेदन करते हैं। पहले तो बात ही रखनी होती है, बात रखनी होती है, आवेदन मांगते हैं तो हम दे देते हैं, आवेदन कर देंगे।
जैसा कि आप Bharat Bhushan गुप्ता जी को सुन रहे थे, उन्होंने कहा कि अगर Nagar Palika chunav में पार्टी मुझे टिकट देगी तो मैं पार्टी से उम्मीदवार भी होऊंगा और चुनाव भी लड़ूंगा, और रहा सवाल आवेदन का, तो अध्यक्ष पद के लिए आवेदन भी करूंगा। नमस्कार, मैं हूं रवि सक्सेना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा, और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आपसे कोई नए अपडेट छूट ना पाए। जी हाँ, आप ध्यान रखें, हमारे साथ जुड़े रहिएगा रुहेलखंड समाचार पर और ये बेल आइकन को जरूर दबाते रहिए।